Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग अपना ह्यूमन एनाटॉमी और फिजियोलॉजी में जो लेक्चर चल रहा था, यानी कि चैप्टर चल रहा था respiratory system, है ना। इसका लेक्चर नंबर वन हमने समझ लिया था, उसकी बेसिक एनाटॉमी, जितने भी रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स थे, ठीक है। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं regulation, regulation, regulationandmechanismofrespiration, ठीक है ना, कि आखिरकार इस रेस्पिरेशन की कैसे रेगुलेट होता है, हमारी बॉडी कैसे इसे रेगुलेट करती है, कैसे कम ज्यादा करती है। बहुत ज्यादा दौड़ेंगे तो तेज हो जाती है, सो रहे हैं तो धीमी कर देगी, और क्या मैकेनिज्म है, है ना। मैकेनिज्म मतलब किस तरीके से करता है, कैसे होता कैसे है ये रेस्पिरेशन, ये चीजें आज हम लोग थोड़ा डिटेल में समझने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं। हमेशा की तरह अपनी डेफिनेशन आएगी स्टार्टिंग में। इन फिजियोलॉजी, फिजियोलॉजी मतलब पता ही है क्या होता है, ठीक है ना। हमारी बॉडी में जितने भी वर्क हो रहे हैं, जैसे किडनी काम कर रही है, लंग्स काम कर रहा है, physiology. Respiration is the movement of oxygen from outside environment to the cells within the tissue. Respiration क्या है? मूवमेंट, ऑक्सीजन का मूवमेंट है बाहर के एनवायरनमेंट से पहुंचना कहां, आखिरकार हमारे सेल्स और टिश्यू तक। And the removal of carbon dioxide in the opposite direction, और इसके विपरीत कार्बन डाइऑक्साइड को बॉडी से बाहर निकाल देना, ये रेस्पिरेशन है, ठीक है। आगे आते हैं। The physiological definition of respiration differ from biochemical definition, ठीक है। अब ये थोड़ा ध्यान रखना, रेस्पिरेशन ना तुम लोग दो जगह पढ़ते हो। रेस्पिरेशन, एक रेस्पिरेशन का मतलब क्या होता है? ऑक्सीजन का अंदर आना और CO2 का बाहर जाना। एक रेस्पिरेशन में तुम लोग क्या पढ़ोगे? बायोकेमिकल रिएक्शन, ऑक्सीजन के द्वारा जो हम खाना खा रहे हैं, भोजन, उसका जलना, ऑक्सीडेशन, इसके अंदर हम लोग क्या पढ़ते हैं? ग्लाइकोलिसिस, याद आया? ठीक है। दूसरा क्या पढ़ेंगे? क्रेब्स साइकिल, याद आया? फिर आखिरी में क्या था हमारा? Electron transport chain. एक रेस्पिरेशन ये है, ये भी रेस्पिरेशन है, बट ये रेस्पिरेशन हमारा बायोकेमिकल के टर्म में है। अभी हम लोग अपना सिस्टम के टर्म की बात कर रहे हैं, तो अभी हमारा एक रेस्पिरेशन का मतलब ये है O2 का अंदर जाना, CO2 का बॉडी से बाहर जाना, ठीक है। तो कह रहा है physiological definition of respiration differs from the biochemical definition. ये तो फिजियोलॉजिकल डेफिनेशन हो गई, ठीक है। बायोकेमिकल की बात करें तो उसमें क्या है, which refers to the metabolic process. Metabolic समझते हो ना बेटा, देखो टर्म्स आ रही है, मेटाबॉलिक मतलब जितने भी रिएक्शंस हो रही है, ठीक है। By which an organism obtain energy. तो बायोकेमिकल डेफिनेशन रेस्पिरेशन की क्या है, वो प्रोसेस जिसके द्वारा एनर्जी ऑब्टेन करता है कोई organism in the form of ATP और एनएडीपीएच, है ना। अल्टीमेटली ग्लूकोज बर्न होकर क्या बनाता है, एटीपी या NADPH, by oxidising nutrients and releasing waste product, है ना। तो अल्टीमेटली देखो यहां पर इसका सिंपल सी बात बताऊं मैं, बायोकेमिकल का मतलब अल्टीमेटली क्या हो गया, जो हमारा कार्बोहाइड्रेट होता है, क्या होता है कार्बोहाइड्रेट, यानी कि छोटा सा एग्जांपल लेते हैं CH4 का प्लस ऑक्सीजन, तो ये क्या देता है हमको, CO2 plus H2O और प्लस हम लोग क्या लिखते थे, एनर्जी। तो ये डेफिनेशन याद आ गई होगी। ये एनर्जी कुछ और नहीं है, तो हीट होगी, या तो हीट होगा या एटीपी होगी, इन दोनों के रूप में एनर्जी हमें मिल जाती है। तो CH4 एक सिंपल डेफिनेशन दिखाई मैंने जो आप लोगों को पता रहती है। एक्चुअली ये क्या है, कार्बोहाइड्रेट होता है। वो अल्टीमेटली ऑक्सीजन की जो ऑक्सीजन हमने ली है उसकी प्रेजेंस में बर्न होता है और हमको चाहिए क्या, एनर्जी। और ढेर सारी CO2 भी निकलती है, वो फिर बॉडी से बाहर आती रहती है। क्लियर है बातें? ठीक है। ऑल्दो यद्यपि physiologic respiration is necessary to sustain cellular respiration, physiologic respiration जरूरी है सेलुलर रेस्पिरेशन, ठीक है ना। ये जो पार्ट है सेलुलर, अ, रेस्पिरेशन का, ये सेल्स के अंदर होता है, ठीक है। जब तक ये नहीं होगा तब तक ये नहीं होगा, क्योंकि इसके द्वारा ही तो O2 body के अंदर आ रहा है। तो वही कह रहा है फिजियोलॉजिक रेस्पिरेशन जरूरी है सेलुलर रेस्पिरेशन के लिए, and thus life in animal, और इसी प्रकार जो जानवरों में लाइफ होती है वो तभी रह पाती है जब हमारे पास फिजियोलॉजिक रेस्पिरेशन होगा। ऑक्सीजन लेंगे तब वो अंदर जाकर के खाने को पचाएगा या जलाएगा, पचाएगा नहीं जलाएगा एक तरह से, उसमें से एनर्जी निकालेगा। द प्रोसेस आर डिस्टिंक्ट, ठीक है। Cellular respiration take place in individual cells, cellular respiration cell के अंदर होती है, ठीक है। While physiologic respiration concerns the diffusion. Physiologic respiration में मेनली क्या है, डिफ्यूजन। डिफ्यूजन समझते हो ना, गैस का हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन में मूव करना। Diffusion and transport of metabolites between organism and the external environment, ठीक है ना। फिजियोलॉजिक, फिजियोलॉजिक रेस्पिरेशन में सिंपली क्या है, डिफ्यूजन हो रहा है गैसेस का या कह लो कि मेटा, मेटाबोलाइट्स का बिटवीन एक्सटर्नल, ऑक्सीजन बाहर है और वो इंटरनल जा रही है। ये हमारे पास सिंपली क्या है, फिजियोलॉजिक रेस्पिरेशन की बात चल रही है। तो फिजियोलॉजिक रेस्पिरेशन और सेल्यूलर रेस्पिरेशन दोनों अलग-अलग हैं, ठीक है, दोनों की डेफिनेशन अलग हो जाती है, लेकिन दोनों में एक चीज कॉमन है, वो है ऑक्सीजन का इस्तेमाल होता है, ठीक है। तो यहां पर हम लोगों ने समझने की कोशिश की है रेस्पिरेशन को। अगर यहां तुम बात करोगे तो ये डेफिनेशन हो जाएगी, बात बाकी एक लाइन एक्स्ट्रा लिख सकते हो, ये वाली लाइन कि जो फिजियोलॉजिक रेस्पिरेशन है वो हमारा बायोकेमिकल जो उसकी डेफिनेशन है उससे अलग है, ये लाइन दे सकते हो, ठीक है। बात बाकी ये छोड़ दोगे तभी चल जाएगा, ठीक है। अब रेस्पिरेशन में कौन-कौन से स्टेप होते हैं ये दोगे, रेस्पिरेशन देना पड़ेगा। ब्रीथिंग और पल्मोनरी वेंटिलेशन। पल्मोनरी वेंटिलेशन मतलब जैसे वेंटिलेशन क्या हम कहते हैं खिड़की दरवाजे खोल दो वेंटिलेशन हो जाए, यानी कि हवा आने दो, ठीक है। तो ब्रीथिंग सांस लेना या पल्मोनरी वेंटिलेशन, लंग्स के द्वारा सांस लिया जाना, बाय विच जिसके द्वारा atmospheric air is drawn in, atmosphere में जो एयर है वो अंदर ली जाती है, and CO2 rich alveolar air, जो CO2 से भरी हुई हवा होती है जो एल्वियोलर में पाई जाती है, एल्वियोलाई पता है ना लास्ट में उन्होंने पढ़े थे क्या होते हैं, वो फाइनली क्या होते हैं, रिलीज आउट हो जाते हैं। फिर diffusion of gases O2 and CO2 across alveolar membrane, देखेंगे अभी इसको हम लोग और डिटेल में, ये याद आ रहा होगा लास्ट वाला टॉपिक है ना। डिफ्यूजन हो रहा है O2 का, O2 यहां से यहां आता है और CO2 यहां से यहां जा रहा है। This is diffusion. Transport of gases by blood, अब जो यहां पर O2 आ गया है वो ट्रांसपोर्ट किया जाएगा आगे ब्लड के द्वारा। Diffusion of O2 and CO2 between blood and tissues, ultimately आगे जाकर के जहां पे सेल्स होते हैं, इसको भी बहुत बार बता चुका हूं मैं, यहां पे जो CO2 होता है वो यहां चला जाता है और O2 होता है वो यहां आ जाता है, between blood and tissues. Utilization of O2 by the cells, ultimately जो O2 यहां आ गई है वो सेल के द्वारा यूटिलाइज की जा रही है for catabolic reaction and release CO2। कहानी कहां से स्टार्ट होते कहां थी, तो ये हम कह सकते हैं ये स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं किसके अंदर, रेस्पिरेशन के अंदर। मैकेनिज्म की बात करें तो ये हमारे पास डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा, describe the mechanism of respiration. तो समझते हैं, इस मैकेनिज्म को समझने के लिए हमें कुछ चीजें समझनी होंगी। ये डायग्राम मैं इसलिए लेके आया हूं। ये वर्ड आएगा एक बार बार, इंटरकोस्टल मसल्स क्या होती है। देखो ये स्टर्नम होता है, हम सब जानते हैं ना, ये रिब्स होते हैं, इनके बीच में मसल्स होते हैं। देखो मसल्स की तीन वैरायटी दिखा रखी है। ये देखो ये सबसे ऊपर की मसल्स है, इसे हम एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल, इंटरकोस्टल मतलब दो रिब्स के बीच की, इंटरकोस्टल मतलब दो रिब्स के बीच की। इनर मोस्ट इंटरकोस्टल मसल जो सबसे अंदर है और ये बीच वाली है, इसको क्या कहते हैं, इंटरनल इंटरकोस्टल मसल। ये एक्सटर्नल बाहर वाली, एक तरह से समझ लो तीन लेयर है, एक बाहर बीच में और इस तरीके से, ठीक है, बाहर बीच में इस तरीके से। तो इंटरकोस्टल मसल्स क्या होती है दिमाग में रहेगा अब, ठीक है। अब यहाँ पे सिंपल सा मैकेनिज्म आती है हमारे पास, एयर अंदर एंटर करती है, जब हम अंदर एंटर लेते हैं आप क्या फील करना, हमारा सीना फूल जाता है। जब ये सीना फूलता है तब तुम लोग देखोगे जो नीचे का डायफ्राम होता है ये थोड़ा सा चौड़ा हो जाता है, इसको हम कहते हैं कॉन्ट्रैक्ट हो गया ये। और जब हवा को बाहर निकालते हैं तो वापस से ऐसे हो जाता है, डोम शेप हो जाता है ये, ठीक है, आर्क शेप हो गया ये, इसका मतलब ये रिलैक्स हो गया। रिलैक्स हो गया है तो स्पेस कम हो जाता है, यहां स्पेस कम होगा धक्का लगता है ऊपर। जस्ट लाइक एक पॉलिथीन में हवा भरो, पिचकाओ तो हवा बाहर, फुलाओ तो ये फूल जाती है, इसके अंदर हवा ज्यादा आ जाती है। सेम प्रोसेस भी ये काम करता है, ठीक है ना। ये रिब्स और स्टेर्नम के इस तरह साइड में दिखा दिया है, ये पीछे की अपनी बैकबोन दिखा दी है, ठीक है। ये रिब केज, हड्डियों का केज है, तो हवा इसके अंदर आती है, ये फूलता है। अब यही जो चीज है, हवा आ रही है, फूल रहा है, डायफ्राम खिंच जा रहा है, हवा जा रही है, पिचक जा रहा है, डायफ्राम कॉन्ट्रैक्ट होकर के इस शेप का जा रहा है। इसी को लिखना कैसे है आओ देखते हैं, बस यही मैकेनिज्म है, ठीक है, कुछ टफ नहीं है, बस इसी को लिखना आना चाहिए। तो कह रहा है ब्रीदिंग इन्वॉल्व्स टू स्टेजेस। यहां पर ब्रीदिंग की टू स्टेज होती है, सबको पता है। इंस्पायरेशन, सांस अंदर ली, inspiration during which atmospheric air is drawn in. जब इंस्पायरेशन होता है तो एटमॉस्फेयर में जो एयर है वो हमारी बॉडी के अंदर आती है। एंड एक्सपायरेशन, सांस छोड़ दी, ठीक है, by which the alveolar air is released out. Inspiration, सांस ले ली और सांस को छोड़ना एक्सपायरेशन। अब देखो हो क्या रहा है, दो बात तो हो गई। The movement of air into and out of the lungs, lungs के अंदर और बाहर, is carried out by creating a pressure gradient between the lungs and the atmosphere. ये जो इन और आउट हम लोग कर कैसे पा रहे हैं, इसके लिए हमें प्रेशर ग्रेडियंट क्रिएट करना पड़ता है। प्रेशर ग्रेडियंट, प्रेशर ग्रेडियंट का मतलब, अब बात को समझो, ग्रेडियंट का मतलब होता है, फिजिक्स में पढ़े होगे, किसी चीज में डिफरेंस होना। ठीक है, मान लो इधर पे वॉल्यूम कम है, इधर ज्यादा है, तो मैं कहूँगा ग्रेडियंट है, यहां पर लिक्विड का ग्रेडियंट है। ठीक है, एक कार है, एक बाइक है, वेलोसिटी में डिफरेंस है, तो मैं कहूँगा वेलोसिटी ग्रेडियंट है, जब किसी दो चीजों में डिफरेंस होता है। तो यहां पर देखो क्या होता है, बाहर प्रेशर है एयर का, यहां प्रेशर है लंग्स का। ठीक है, अब होता क्या है, जब हम लोग सांस लेते हैं तो ये इस तरह फूल रहा है, और ऑब्वियसली बात है जब कोई चीज फूल रही है तो यहां पे प्रेशर कम हो रहा होगा, है ना। कोई चीज ऐसे पिचकी हुई है उसको तुम ऐसे फैला दो तो अंदर प्रेशर गिर जाएगा ना, क्योंकि जगह ज्यादा मिल गई है। जब जगह ज्यादा मिल जाती है तो प्रेशर उसके अंदर का डाउन हो जाता है। उस डाउन प्रेशर की वजह से तो बाहर का प्रेशर ज्यादा होता है, हवा कहां होती है, अंदर आ जाती है। तो प्रेशर का डिफरेंस क्रिएट हुआ, ग्रेडियंट क्रिएट हुआ। ठीक है, बाहर प्रेशर ज्यादा हो गया और लंग्स के फूलने की वजह से यहां स्पेस ज्यादा हो गया, स्पेस ज्यादा हो गया तो हवा बड़ी तेजी से आ गई, है ना। यही तो होता है तूफान। तूफान कैसे बनते हैं, यहां से हवा उठती है, गर्मी बहुत होती है तो यहां से हवा चली जाती है, यहां प्रेशर गिर जाता है तो वो हवा तेजी से आती है इधर से इधर। याद है तूफान कैसे बनता है? खैर कोई बात नहीं, ये तो जनरल सी बात है ना, जहां पर कोई इतनी जगह उसको अचानक से फैला दो तुम तो अंदर स्पेस बढ़ जाएगा तो प्रेशर गिर जाएगा हवा का। सेम चीज यहां पर क्या होगी, जब ये रिब्स पिचकती हैं तो यहां प्रेशर ऑफ लंग्स क्या कर जाता है, इंक्रीज कर जाता है बाहर के प्रेशर से। जब ये पिचकता है तो अंदर का प्रेशर बढ़ता है, है ना, ऑब्वियसली बात है। कोई चीज फूली से दबाओ तो अंदर का प्रेशर बढ़ेगा तो हवा फिर क्या होती है, बाहर निकलती है। जस्ट लाइक बैलून, बैलून को फुला दो, फूक मार के छोड़ दो, तो बैलून के जो ऊपर की परत होती है पिचकाती है हवा को, प्रेशर ज्यादा होता है, हवा बाहर निकल जाती है। ठीक है, बात समझ में आ रही है? ठीक है, तो सेम कॉन्सेप्ट है ग्रेडियंट। ये ग्रेडियंट वर्ड को समझाने के लिए मैंने यहां पे इतनी बातें बताई। ग्रेडियंट क्रिएट होता है, इंस्पायरेशन कैन ऑकर इफ, कह रहा है inspiration can occur if the pressure within the lungs, inspiration होगा अगर जो लंग्स के अंदर का प्रेशर है, इसको हम लोग इंट्रा लंग्स के अंदर पल्मोनरी प्रेशर, लंग्स के अंदर का pressure is less than the atmospheric pressure. जो मैंने यहां बात बताई, ये प्रेशर बाहर के प्रेशर से कम होगा, जब ये फैलता है तो हवा अंदर आती है। That is there is negative pressure in the lungs, lungs में नेगेटिव प्रेशर होना चाहिए। जो प्रेशर डिक्रीज हो गया है उसको हम लोग नेगेटिव प्रेशर भी बोलते हैं। बेटा ये टर्म्स याद रखना, यहां से कई बार वन मार्क्स क्वेश्चन उठ जाएंगे।
With respect to atmospheric pressure. Similarly इसी प्रकार एक्सपायरेशन टेक प्लेस, एक्सपायरेशन तब होगा when the intrapulmonary pressure is higher, जब ये वाला प्रेशर हाई होगा तो एक्सपायरेशन होगा, हवा क्या होगी, बाहर चली जाएगी। बात समझ में आ रही है, क्लियर है बातें? नेक्स्ट आते हैं, आप देखो क्या बोल रहा है आगे, the diaphragm and a specialised set of muscles. Diaphragm कहां पाया जाता है? ये रहा इसके नीचे, ये डायफ्राम है, है ना, यहाँ मसल्स होती हैं डायफ्राम की, और कह रहा है कुछ खास तरह की मसल्स होती हैं, ठीक है, external and internal intercostal muscles, जिसकी मैंने बात कर दी थी इसलिए पहले ही, ठीक है ना, क्योंकि जब ये रिब्स फूलती है ना एक्चुअली तो ये स्ट्रेच हो जाती है मसल्स, जब पिचकती है तो मसल्स ऐसी हो जाएंगी, भाई ये तो वहीं की वहीं रहेगी ना, स्पेस कैसे बढ़ेगा जब ये आपस में खिंच जाएंगी, थोड़ी थोड़ी सब खिंच जाएंगी तो स्पेस बढ़ जाएगा। क्लियर है बातें? तो दो टाइप की मसल्स हैं हमारे पास, डायफ्राम है और कुछ खास मसल्स हैं जिसको हम इंटरकोस्टल मसल्स भी कहते हैं, between the ribs, help in generation of such gradient. तो कौन सी दो मसल्स हैं जो लंग्स के अंदर ग्रेडियंट क्रिएट करती हैं, प्रेशर का डिफरेंस क्रिएट करने में हेल्प करती हैं, तो डायफ्राम है और इंटरकोस्टल मसल्स हो गई। अब देखो यहां से, inspiration is initiated by the contraction of diaphragm. Inspiration start होता है, डायफ्राम क्या करता है, ऐसा होता है ना तो कॉन्ट्रैक्ट करना स्टार्ट करता है, ये कॉन्ट्रैक्ट करता है तो इस टाइप से ना स्पेस बनता है इस टाइप से, ठीक है ना, ये फैल रहा है ऊपर को स्पेस करेगा ये, which increase the volume of thoracic chamber. Diaphragm होता है तो ऊपर का वॉल्यूम ऐसे, ये लंग्स ऐसे फैलना स्टार्ट, नीचे वाले जो मसल्स ऐसी थी ये, ये ऐसे कॉन्ट्रैक्ट होती हैं तो ऊपर का पूरा चैम्बर ऐसे फैलना स्टार्ट होता है, ठीक है। In the anterior posterior axis, अब ये टर्म अगर तुम्हें याद ना आ रहा है तो इसे हटा सकते हो। थोरेसिक चैम्बर जो चेस्ट का चैम्बर है उसमें वॉल्यूम बढ़ेगा। एंटीरियर पोस्टीरियर एक्सिस यानी कि एक्चुअली लंग्स देखिए हम पीछे से लेकर आगे तक है, तो आगे और पीछे मिला करके एंटीरियर पोस्टीरियर एक्सिस, ठीक है। पीछे से लंग्स होके आ रहा है ना, जब ये खिंचेगा फैलेगा तो पीछे और आगे मिला करके पूरा ऐसे फैल रहा है तो पूरा वॉल्यूम बढ़ रहा है, इसीलिए कहा गया है एंटीरियर और पोस्टीरियर का जो एक्सिस है उसके अलोंग वॉल्यूम बढ़ रहा है। The contraction of external intercostal muscles, अब है ना एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल, इनका क्या हो रहा है, कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है। क्या हो रहा है, contraction of external intercostal muscles lift up the ribs. समझो बात को, जब ये कॉन्ट्रैक्ट करेंगी तो सब कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो ये ऐसे हल्के से उठ जाएगी ना, सुकुड़ रही है तो ये हल्के से ऐसे उठ जाएगी, ये जगह बनेगी, ठीक है। Lift up the ribs and the sternum causing an increase in the volume. Ribs को और जो स्टर्नम था आगे वाला उसको हल्का सा ऐसे उठा देगी, जिसकी वजह से वॉल्यूम क्रिएट हो जाएगा।
Increase in the volume of the thoracic chamber in the dorsoventral axis, है ना, डोर्सल और वेंट्रल एक्सिस। यहां पर ये वर्ड लिखना तो लिखो, अदरवाइज कोई बात नहीं, डोर्सल पीछे वेंट्रल आगे, ठीक है। यहां पर क्या हो जाएगा, अच्छा एंटीरियर पोस्टीरियर क्या हो गया, ये ऊपर की तरफ नीचे की तरफ, और डोर्सो वेंट्रल क्या हो गया, डोर्सल पीछे हो गया और वेंट्रल आगे हो गया, ठीक है ना। एंटीरियर पोस्टीरियर एक्सिस ये ऊपर और नीचे, डोर्सो वेंट्रल, डोर्सल हो गया पीछे, वेंट्रल हो गया आगे, ठीक है। ये इसका ये वाला axis, dorso ventral axis, anterior posterior axis, ठीक है। तो डायफ्राम ने ऐसा लंबे लंबाई में वॉल्यूम बढ़ाया और ये ऐसे चौड़ाई में वॉल्यूम को खींच रहा है इस तरीके से, ठीक है। The overall increase in the thoracic volume causes a similar increase in pulmonary volume, ठीक है। The overall increase in the thoracic volume causes a similar increase in pulmonary volume, ठीक है। कह रहा है ओवरऑल क्या हो गया, वॉल्यूम बढ़ रहा है ये। And increase in pulmonary volume decrease the intrapulmonary, ठीक है। यही लाइन चाहो तो हटा देना। तो thoracic volume causes a similar increase in pulmonary volume, ठीक है। तो कह रहा है थोरेसिक, अच्छा थोरेसिक लिखा हो, चेस्ट का वॉल्यूम बढ़ता है तो इसीलिए पल्मोनरी लंग्स का भी वॉल्यूम बढ़ जाता है, और लंग्स का वॉल्यूम बढ़ जाता है इसीलिए इंट्रापल्मोनरी प्रेशर क्या होता है, गिर जाता है, less than the atmospheric pressure which forces the air. जब यह प्रेशर गिर गया तो ऑटोमेटिक एयर क्या होती है, अंदर आती है, which forces the air from outside to move into the lungs, that is inspiration. तो यहां से लेके यहां तक हम कह सकते हैं, अगर दो मार्क्स का क्वेश्चन आता है कि डिस्क्राइब इंस्पायरेशन, तो यहां से लेके यहां तक इसको लिख सकते हो। गंदी राइटिंग, अच्छी राइटिंग लिख दे। <laughs> तो यहां से लेके यहां तक क्या अपने पास इंस्पायरेशन है। कहानी समझ में आई? नहीं समझ में आई तो वीडियो को यहां पॉज करें और वापस से रिपीट देखें इसको। अब रिलैक्सेशन, हवा आ गई अंदर, relaxation of the diaphragm, diaphragm जब रिलैक्स होगा तो जो ऐसे फैला था ये वापस रिलैक्स हो रहा है इस तरीके से, ठीक है। Relaxation of the diaphragm and the intercostal muscle, जो मसल कॉन्ट्रैक्ट कर गई थी वो वापस रिलैक्स होंगी। Return the diaphragm and sternum to their normal position, जैसे वापस से वैसे ले आएगा। And reduce the thoracic volume, ये चेस्ट का वॉल्यूम है ये कम हो जाएगा। एंड देयर बाय जिसके द्वारा पल्मोनरी वॉल्यूम, लंग्स का वॉल्यूम भी, भाई हड्डियां पिचका रहा है तो लंग्स का वॉल्यूम भी पिचक गया। This leads to an increase in intrapulmonary pressure, जब ये पिचका है तो यहाँ प्रेशर बढ़ गया है लंग्स के अंदर, ये धक्का मारेगा हवा को बाहर। To slightly above the atmospheric pressure, कितना बढ़ गया, थोड़ा सा ज्यादा हो जाता है कि अंदर की हवा बाहर धक्का खा के आ जाए। कॉजिंग द एक्सपल्जन, बाहर निकलना एयर का from the lungs, that is expiration, ठीक है। अब कह रहा है we have the ability to increase the strength of aspiration and expiration with the help of additional muscles in the abdomen. हमारे पास कुछ और भी मसल्स हैं, हमारी क्षमता है कि हम उसको बढ़ा सकते हैं। देखो नॉर्मल, नॉर्मल सांस ले रहा हूं मैं और मेरे को सांस बहुत गहरी लेनी है, बढ़ा ली इंस्पायरेशन और ताकत से निकाल दी, तो इसको मैं बढ़ा सकता हूं, घटा सकता हूं, इसके लिए कुछ एक्स्ट्रा मसल्स भी होती हैं, ठीक है। तो ये कह रहा है वी हैव एबिलिटी, हमारे पास क्षमता है बढ़ाने की और घटाने का। On an average a healthy human breathe 12 to 16 time, है ना, एक मिनट में हम लोग 12 से 16 बार सांस लेते हैं। The volume of air involved in breathing movement can be estimated by using a spirometer. कितना वॉल्यूम हम लोग ब्रीथ कर रहे हैं, the volume of air involve in breathing, हमारे सांस लेने में कितना एयर इन्वॉल्व है उसका वॉल्यूम कितना है, उसको हम लोग स्पायरोमीटर, ये वन मार्क्स क्वेश्चन आ सकता है, which help in clinical assessment of pulmonary function, है ना। नॉर्मली डॉक्टर फूक मारने के लिए कह देता है कि फूक मारो, तो इतना फूक, जब फूक मारेगा तो इतना वॉल्यूम आना चाहिए, कम आ रहा है इसका मतलब तुम्हारी लंग्स में प्रॉब्लम है, ठीक है। अब देखो हमने मैकेनिज्म तो समझ लिया, अब हम जरा थोड़ा सा गैसेस के एक्सचेंज को समझ लें, ठीक है। एक्सचेंज ऑफ गैसेस, हमने सांस ली, अंदर गई, सब कुछ हुआ, अब थोड़ा सा एक्सचेंज ऑफ गैसेस समझते हैं प्रेशर के हिसाब से, ठीक है। तो यहां पर हम लोग एक टेबल बना लें, एक छोटी सी टेबल बना लेते हैं। उस टेबल का मतलब क्या है बताता हूं मैं। अब देखो pressure of O2, pressure of CO2। शुरुआत करें एल्वियोलस, ये क्या है, एल्वियोलस है, है ना, एल्वियोलस याद आ रहा है, एल्वियोलाई। तो यहां पर लगते हैं हम लोग एल्वियोलस। तो एल्वियोलस में देखो, जब एल्वियोलस के अंदर O2 का प्रेशर कितना है 104 mm ऑफ Hg और कार्बन डाइऑक्साइड का कितना है 40 mm Hg। तो O2 कितना है 104, ठीक है, हम ऊपर ही लिख देते हैं, सारे प्रेशर किसमें है, mm ऑफ Hg में है। तो 104 आ गया और ये कितना है 40 है। आगे आते हैं, यहां देखो जरा, हम्म, ये जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आ रहा है, यहां जरा प्रेशर देखो, O2 का कितना है 40। एल्वियोलस के बाद अगर मैं यहां बात करूं ब्लड वेसल में, कैपिलरीज में, ब्लड वेसल्स, तो यहां पर कितना है ये ऑक्सीजन का कितना है 40 और कार्बन का CO2 कितना है 45। तो देखो होगा क्या, ऑब्वियस ही बात है, यहां पर ब्लू ब्लू की बात कर रहा हूं, ब्लू वाला कौन सा है, डीऑक्सीजनेटेड, याद है ना, डीऑक्सीजनेटेड जो ऑक्सीजन दे चुका है। तो यहां पर O2 की बात करूं अगर मैं, O2 का है 40 और CO2 का है, CO2 में ज्यादा अंतर नहीं होता है, 45, ठीक है ना। तो जाहिर सी बात है O2 का ज्यादा है तो ये प्रेशर काफी ज्यादा है ऑक्सीजन का एयर में, तो ऑक्सीजन यहां से इन हो जाती है और CO2 का 45 है, जितना भी एक्स्ट्रा है वो यहां से यहां चला जाता है। अब यहां पर देखो कितना प्रेशर मौजूद है, ठीक है, हम्म, ये हो गया 40, ओके। अब अगर हम यहाँ, मैं यहां की बात करूं तो यहां से ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड था हमारे पास और ये आ गया ऑक्सीजनेटेड ब्लड। तो ये देखो यहां पर क्या है, आ, ये कितना है 95 और 40, ठीक है ना। ऑक्सीजन कितना हो गया 95 हो गया।
ऑक्सीजन कितना हो गया 95 और ये कितना हो गया 40 हो गया। अब जो यहां पर टिश्यूज होते हैं ना, यहां पर ऑक्सीजन का लेवल और डाउन होता है और CO2 का ज्यादा होता है, तो CO2 यहां चली जाती है, CO2 यहां से यहां जाती है तो वापस से यहां CO2 कितनी होगी 45, और ऑक्सीजन यहां से यहां चली जाती है तो यहां प्रेशर गिर जाता है कितना, केवल रह जाता है 40। अब ये 40 और 45 फिर ये आगे जाता है, फिर यहां एक्सचेंज करेगा, फिर वापस आएगा, फिर यहां एक्सचेंज कर लेगा। इस टाइप से क्या हो रहा है, ये एक्सचेंज ऑफ गैसेस चल रहा है because of pressure of gas is different at different places. Alveolar में जाएंगे तो प्रेशर ऑफ O2 बहुत ज्यादा होता है, CO2 कम होता है, एक्सचेंज हो गया, यहाँ O2 का ज्यादा हो गया। अब मैं कह सकता हूं यहाँ पर जो O2 है वो कितना हो गया 95 और CO2 कितना हो गया 40। चला आ रहा है, चला आ रहा है, चला आ रहा है, यहाँ पे आके एक्सचेंज कर लेगा। एक्सचेंज करेगा तो वापस से ऑक्सीजन कितना हो गया 40, क्योंकि यहाँ चला गया बाकी ऑक्सीजन, और CO2 ऊपर आ गई तो हल्की सी बढ़ गई, फिर एक्सचेंज हो गया, ठीक है ना। अब इसको अगर मैं गौर से देखूं तो देखो ये एल्वियोलर कैविटी कुछ ऐसी होती है, ये हवा जा रही है, ये squamous epithelium of alveolar wall होती है, वन सेल थिक, एक सेल की होती है केवल। ये ब्लड कैपिलरी, ये भी वन सेल थिक होती है, ये रेड ब्लड सेल्स हैं, ठीक है। यहां से यहां आता है O2 और CO2 यहां से यहां चला जाता है। ये बेसमेंट मेम्ब्रेन एक बीच में पाई जाती है, तीसरी लेयर। यानी कि अगर क्वेश्चन आ जाता है तो ध्यान रखना, तीन लेयर हो गई, ये वाली लेयर, एक ये बेसमेंट मेम्ब्रेन और ये ब्लड कैपिलरी की तीन लेयर को क्रॉस करके, तीन लेयर से क्रॉस करके डिफ्यूज होती है हमारी ऑक्सीजन और CO2, ठीक है। जो सबसे अंदर की लेयर होती है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, endothelium of blood capillary. Endothelium भी पता है। तो देखो सारे टर्म्स जो है यहाँ पे, एंडोथेलियम हो गया, स्क्वैमस एपिथेलियम हो गया, सब पढ़ चुके हैं बेटा हम लोग पहले, ठीक है ना। तो यहाँ पर ध्यान रखना थोड़ा सा कि इसके स्ट्रक्चर में कि एल्वियोलाई और यहाँ पर जब क्रॉस करती है CO2 और O2 तो तीन परतें होती हैं। पहली परत स्क्वैमस एपिथेलियम की होती है जो कि एल्वियोलर कैविटी बनी होती है, जिसकी एक बेसमेंट मेम्ब्रेन होता है, फिर endothelial, endothelium of blood capillary होती है। क्लियर है बातें? तो एक्सचेंज ऑफ गैसेस क्लियर है, इसको लिखना चाहो लिख सकते हो अपनी भाषा में, अपनी लैंग्वेज में चाहो तो इसको लिख लेना, ठीक है। आगे आते हैं, ये तो हो गया मैकेनिज्म कि कैसे रेस्पिरेशन होता है। रेगुलेशन की बात करें, अब होगा यही जल्दी जल्दी होगा कि आराम आराम से होगा, कंट्रोल करना है। तो देखो यहाँ पे रेगुलेशन की बात करूं मैं तो अगर दो या तीन नंबर का क्वेश्चन में आता है तो यहां से लेके यहां तक लिख सकते हो। कितने पॉइंट्स हैं, एक दो तीन चार पांच छह। और अगर पांच नंबर में आ गया तो नीचे इसी को मैं और डिटेल में करके बताऊंगा, ठीक है। आओ देखते हैं।
अब रेगुलेशन की बात करें, जैसे हार्ट का ब्लड प्रेशर के केस में रेगुलेशन था, वैसे यहाँ पे रेगुलेशन है। तो regulation is done by the neural system. यहाँ पे भी हमारा ब्रेन काम करेगा, ब्रेन की हेल्प से कंट्रोलिंग चलती है। A specialised centre present in the medulla region of brain. अब ब्रेन के कुछ हिस्से हैं, जब नर्वस सिस्टम पढ़ेंगे तो ब्रेन के पार्ट्स पढ़ेंगे, वहां पे समझ में आएगा मेडुला रीजन। किसी को अगर अभी जानना हो तो मेडुला टाइप करके गूगल बाबा के पास देखे जा करके वहां मिल जाएगा पिक्चर, ठीक है। तो ब्रेन के अंदर एक पार्ट होता है जिसे हम मेडुला कहते हैं, थोड़ा बीच में पाया जाता है। इसी यही क्या होता है हमारा respiratory region of the brain called respiratory rhythm centre, ठीक है। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर। ये हमारे रेस्पिरेशन के रिदम को बना के रखता है। Is primarily responsible for this regulation. Main तौर पर ये मेडुला वाला पार्ट जो होता है रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर, यही कंट्रोल करता है। आगे आते हैं, another centre present in the pons. एक और पार्ट होता है, ठीक है, ब्रेन के अंदर, जिसे हम पॉन्स कहते हैं, of the brain called pneumotaxic centre. इसको हम लोग क्या बोलते हैं, न्यूमोटैक्सिक सेंटर होता है। Can moderate the function of respiratory rhythm centre. ये जो है न्यूमोटैक्सिक सेंटर, ये इसको कंट्रोल करेगा, ये बदले में हमारे रेस्पिरेशन को कंट्रोल करेगा, ठीक है। Neural signal from this center can reduce the duration of inspiration and thereby alter the respiration rate. Neural signal जाते हैं, कहां जाएंगे न्यूरल सिग्नल्स? हमारे इन मसल्स के पास, जो लंग्स के मसल्स थे, फेफड़ों के उसके, है ना, तो उसका जो कॉन्ट्रैक्शन वगैरह कैसा करना उसको कंट्रोल करते हैं, उसी हिसाब से हमारा रेस्पिरेशन कम ज्यादा हो जाता है, उसके रेट पे अफेक्ट डालता है। इसके अलावा दो सेंटर हो गए, रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर मेडुला में पाया जाता है। अलग से आप देखो, जो, जो बच्चा समझदार होगा वो ऐसे इसको निकालता चलेगा। Medulla, respiratory rhythm centre, respiratory rhythm centre, pons, pneumotaxic centre, है ना, यही तो मेन मेन है जो देना है, न्यूमोटैक्सिक सेंटर। बात समझ में आ रही है? फिर तीसरा आ गया कीमोसेंसिटिव एरिया, कीमोसेंसिटिव एरिया, ठीक है। तो ये तरीके होते हैं एकदम मेन मेन कि अगर तीन नंबर का भी क्वेश्चन है ना, ये मेन मेन चीजें लिख के आ जाओगे ना तो डेढ़ नंबर तुम्हारा मिलेगा ही मिलेगा, टीचर छोड़ेगा नहीं वो, ठीक है ना। A chemosensitive area is situated adjacent to the rhythm center. Rhythm center के बगल में होता है, which is highly chemosensitive, यानी कि केमिकल के लिए सेंसिटिव है और highly sensitive to CO2 and hydrogen ion. अब होता क्या है, CO2 के जब CO2 हमारी बॉडी से निकलता है तो इसमें H प्लस आयंस का बहुत बड़ा रोल होता है, ठीक है ना। यानी कि ये जो CO2 होता है निकलने से पहले H प्लस आयन में कन्वर्ट हो जाता है, यानी कि ब्लड के पीएच को कम कर देता है। तो अगर बॉडी के अंदर CO2 का लेवल बढ़ रहा है या हाइड्रोजन आयन का कंसंट्रेशन बढ़ रहा है तो ये जो एरिया है ये सेंस कर लेता है और रेस्पिरेशन को फास्ट करवाता है, जिससे कि फटाफट ये CO2 बॉडी से बाहर हो जाए। एक और चीज बेटा, बॉडी में जनरली O2 के बजाय कभी कोई क्वेश्चन पूछ दे कि हमारी बॉडी में आखिरकार O2 की कमी होने से क्या होगा, तो O2 की कमी से फर्क नहीं पड़ता। CO2 की कमी अगर बहुत ज्यादा कम ज्यादा होती है तो मेनली हमारा जो सिस्टम बना हुआ है वो CO2 को सेंस करेगा, O2 को सेंस नहीं करता, ठीक है ना। Increase in this substance can activate this centre, इन दोनों का बढ़ने की वजह से ये सेंटर एक्टिवेट हो जाएगा, which in turn can signal the rhythm centre, जो बदले में रिदम सेंटर को सिग्नल भेजेगा टू मेक नेसेसरी एडजस्टमेंट, कम ज्यादा जो भी करना है in the respiratory process by which these substances can be eliminated, जिसकी वजह से ये फटाफट से क्या हो सके, निकल सके। तो देखो पहला पॉइंट ये हो गया, दूसरा, तीसरा, ठीक है, इसको छोड़ दो, ये हो जाएगा। तो तीन पॉइंट तुम्हारा ये हो गए। Receptors associated with aortic arch, aorta याद है, हार्ट में पढ़ा था, वहां पे कुछ रिसेप्टर्स होते हैं, कुछ कैरोटिड आर्टरी में कुछ रिसेप्टर्स पाए जाते हैं। Also can recognise changes in CO2 and H plus concentration. वहां पर जब ब्लड निकलता है ना वहां से, तो वहां पर CO2 को सेंस कर लेता है, भैया CO2 ज्यादा तो नहीं है हमारे ब्लड में, H plus आयन ज्यादा तो नहीं है। ज्यादा अगर होंगे तो क्या करेंगे, सेंड करेंगे सिग्नल्स को to the rhythm centre for remedial action. Remedial मतलब कुछ एक्शन लो भैया। The role of oxygen in regulation of respiratory rhythm is quite insignificant, ना के बराबर। ऑक्सीजन को बॉडी में मतलब कम ज्यादा फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि हमारी बॉडी में CO2 का बहुत ज्यादा रोल रहता है, तो ऑक्सीजन का रोल ना के बराबर रहता है, CO2 का रोल रहता है। तो तीन चीजें हो गई, चार चीजें हम कह सकते हैं। आ, चार लोग मिलकर कंट्रोल कर रहे हैं। कौन कौन हो गया? रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर कहां पाया जाता है, न्यूमोटैक्सिक सेंटर कहां पाया जाता है, ये तुमको बताना है, ठीक है। उसके बाद देन कीमोसेंसिटिव एरिया कहां पाया जाता है, ये तुम लिखो फटाफट, किसके लिए होता है ये। देन रिसेप्टर्स कहां पाए जाते हैं, एरोटिक आर्क और कैरोटिड आर्टरी में। तो चार चीजें मिलकर कंट्रोल कर रहे हैं, सबके सब सिग्नल किसको देंगे, रिदम सेंटर को। अल्टीमेटली कंट्रोल कौन करता है, रिदम सेंटर, ठीक है। तो तीन नंबर के हिसाब से पर्याप्त है। अब आगे क्वेश्चन पांच नंबर में थोड़ा सा डिटेल डिटेल कर लेते हैं, ठीक है। तो देखो respiration is regulated by two, ऊपर वाला ही है सारा कुछ जो अभी ऊपर पढ़ लिया है, ठीक है। पॉज करके एक बार फिर से देख लो जो बताया है, डिटेल एक्सप्लेनेशन फटाफट करेंगे हम लोग फिर, ठीक है। तुम्हें कहेगा सर भाग रहे हो, अरे भाग नहीं रहा, फटाफट देखो उसको, पॉज कर लो, देख लो फटाफट, ठीक है। आगे आते हैं, देखो डिटेल एक्सप्लेनेशन, पॉज कर लो, मुंह हाथ धुल लो, थोड़ा पानी वानी पी लो, ठीक है। जिन लोगों को थोड़ा लगता है कि अरे अरे गया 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 गया, पॉज कर लो वहीं पर, थोड़ी देर मुंह पे पानी छींटे मारो और फिर आ जाओ वापस लेक्चर पर। Respiration is regulated by two mechanism, दो मैकेनिज्म है, नर्वस और केमिकल। नर्वस वाला वही आ गया ऊपर, न्यूरल मैकेनिज्म, और केमिकल वाला जो कीमोसेंसिटिव वाला आ गया, आ गया। इसको इस तरह से लिखेंगे। नर्वस मैकेनिज्म की बात करें, it involve respiratory centre, medulla वाला था जो पॉन्स वाला था, एफरेंट एंड इफरेंट नर्व्स, जो हमारे नर्व्स सिग्नल को लेके जाएंगी और सिग्नल लेके आएंगी।
रेस्पिरेटरी सेंटर की बात करें तो centres in the medulla oblongata, जो ब्रेन का पूरा पार्ट जिस पार्ट में है, एंड पॉन्स, पॉन्स के अंदर पाया जाता है। दैट कलेक्ट सेंसरी इंफॉर्मेशन, इनके पास सेंसरी इंफॉर्मेशन आती है about the level of oxygen and carbon dioxide in the blood and determine the signal to be sent to the respiratory muscles. ठीक है, सिग्नल्स आते रहते हैं इनके पास पूरी बॉडी से, CO2 O2 के। ठीक है, O2 का रोल है ना के बराबर, सिग्नल्स आते रहेंगे और उसी हिसाब से सिग्नल भेजते रहते हैं रेस्पिरेटरी मसल्स को कि कितना वर्क करना है, कितना वर्क नहीं करना है, तेज तेज करना है कि आराम आराम से करना है। Stimulation of these respiratory muscles provide respiratory movement which leads to alveolar ventilation. अब ये स्टिमुलेट हो जाएंगी तो उसी हिसाब से रेस्पिरेटरी मूवमेंट होगा और वेंटिलेशन हमारा होगा, एल्वियोलर, एल्वियोलर वेंटिलेशन, मतलब उसी हिसाब से हमारी एल्वियोलाई क्या करेंगी, कम ज्यादा होंगी, फूलेंगी, मतलब एयर को लेके आएंगी। Depending upon the situation in brain stem, the respiratory centers are classified into two groups. ठीक है ना, रेस्पिरेटरी सेंटर को हम दो ग्रुप में कैटेगराइज कर सकते हैं। पहला क्या है, मेडुलरी सेंटर। ठीक है, इसके अंदर मेडुलरी सेंटर के अंदर दो पार्ट होंगे, एक होगा इंस्पायरेटरी सेंटर, एक होगा एक्सपायरेटरी सेंटर। मैंने कहा थोड़ी डिटेलिंग और हो जाएगी इसकी। फिर वही आ गया, inspiratory centre is situated in the upper part of medulla oblongata, medulla oblongata के थोड़ा सा ऊपर होता है। Function, it concern with inspiration, simple. Expiratory centre, it is situated in medulla oblongata anterior and lateral to the inspiratory centre, inspiratory centre के आगे और बाजू में। Function, this centre is inactive during quiet breathing. Expiratory शांत रहता है, अपना नॉर्मल काम हो रहा है होने दो, एक्सपायरेशन की जरूरत नहीं है। इंस्पायरेशन लोगे तो एक्सपायरेशन अपने आप होता रहेगा। कब एक्टिव होगा, ठीक है, and inspiratory centre is the active centre, but during forced breathing, लेकिन जब हमें बहुत तेज तेज मान लो रनिंग कर रहे हैं, कोई एक्टिविटी कर रहे हैं, तो CO2 बहुत ज्यादा बनती है हमारी बॉडी में, तो फिर बहुत तेजी से सांस को बाहर निकालना होता है जिससे कि CO2 बहुत ज्यादा मात्रा में बाहर निकले और हमारी बॉडी नॉर्मल रह सके, तब ये एक्टिवेट हो जाएगा और अपना काम करना शुरू करेगा। क्लियर है? ओके। पॉन्टाइन सेंटर, पॉन्टाइन का मतलब हो गया पॉन्स, ठीक है, जहां पे न्यूमोटैक्सिक सेंटर पाया जाता है, situated in the upper pons. Function क्या है, it control the medullary respiratory centre, ये मेडुलरी रेस्पिरेटरी सेंटर को कंट्रोल कर रहा है, पर्टिकुलरली द इंस्पायरेटरी सेंटर, उसमें भी खासकर इंस्पायरेटरी सेंटर को कंट्रोल करता है थ्रू एपन्यूस्टिक सेंटर, एक और सेंटर इसके माध्यम से उसको कंट्रोल कर रहा है। It always controls the activity of inspiratory centre so that duration of inspiration is controlled. Inspiration control करता है जैसे कि हर एक जो रिदम है कितने सेकंड में इंस्पायरेशन करना है वो बना रहे। एपन्यूस्टिक सेंटर, उसकी बात कर लो यहाँ पर आगे, it is situated lower pons, ये कहाँ लोअर पॉन्स में होता है। फंक्शन क्या है, this centre increases depth of inspiration by acting directly on the inspiratory centre. Depth बहुत ज्यादा लेना है या कम लेना है, उस डेप्थ को ये कंट्रोल करता है, ठीक है। अब एफरेंट पाथवे और इफरेंट पाथवे, एफरेंट जो सिग्नल लेके आएंगे, respiratory centre receive afferent impulses from different parts of the body. तो एफरेंट क्या होता है, बॉडी से ब्रेन के पास जाना, ये है एफरेंट, और ब्रेन से बॉडी के पास आएंगे तो इफरेंट। तो बस एफरेंट और इफरेंट इतना लिख के यहां पे छोड़ सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है ना। From peripheral chemoreceptors and baroreceptor impulse are carried by glossopharyngeal and vagus nerve. कौन सी नर्व्स लेके आती हैं, उनके दो नाम हैं। ये डिटेलिंग चल रही है बेटा, ठीक है ना, कोई चीज मिस नहीं कर रहा मैं, तुम लोग छोड़ दिया। Afferent impulse from different parts of the body according movement of thoracic cage and lungs. <coughs> Lungs के हिसाब से मूवमेंट है, उसके हिसाब से सिग्नल लेके आती हैं। कौन सी दो नर्व्स हैं? ग्लोसोफेरेंजियल और वेगस नर्व्स हैं जो सिग्नल लेके आएंगी। Efferent pathway, nerve fibre from respiratory centre leaves the brain and descend in the spinal cord. Brain से होके स्पाइनल कॉर्ड में चली जाती हैं। This nerve fibre terminate in the motor neurons और अल्टीमेटली मोटर न्यूरॉन पे जाके खत्म होती है। वहां से from motor neuron two sets of nerve fibre arise with supplies particular muscles. फिर वहां से दो नर्व्स निकलती है जो पर्टिकुलर मसल्स जो होती है हमारी इंटरकॉस्टल डायफ्राम वगैरह जो भी है वहां पर चली जाती है। जैसे कि phrenic nerve fibre supply diaphragm और intercostal nerve fibre supply intercostal muscles, ठीक है। तो एफरेंट और इफरेंट आ गया। अब इसी तरीके से देखो यहां पर क्या है, एक ये बेसिक वाला कॉन्सेप्ट हो गया। अब एक यहां पर बड़ा ही फेमस है ये, इसका डिस्कस कर लिया मैंने, हेरिंग ब्रूअर रिफ्लेक्स आर्क। समझते हैं इसको, ऊपर जो कॉन्सेप्ट पढ़ा हमने, ये क्या है? It is a protective reflex as it prevent alveoli from bursting. अब मान लो मैं सांस लेता जा रहा हूं, लेता जा रहा हूं, लेता जा रहा हूं, लेता जा रहा हूं और एल्वोलाई फूलती जा रही, फूलती जा रही, फूलती जा रही और एल्वोलाई फट जाए, क्या होगा? एल्वोलाई को फटना ही तो नहीं है। एल्वोलाई जब स्ट्रेच हो रही है ना, तो एक स्ट्रेचिंग के बाद एक वहां सेंसर्स होते हैं, वो कहते हैं भैया बहुत स्ट्रेच हो गया, अब ज्यादा हुए तो फट जाओगे तुम, ठीक है। वो सिग्नल भेजती है ब्रेन के पास कि एक्सपायरेशन चालू करो भाई, इंस्पायरेशन बंद करो, एक्सपायरेशन चालू करो, बहुत खिंच गया ये। तो तुरंत इंस्पायरेशन बंद हो जाती है, हम चाह के भी नहीं कर पाएंगे, और एक्सपायरेशन चालू होता है, खटाक से हवा चली जाती है, नॉर्मल हो जाता है, ठीक है ना। इसी को हम लोग कहते हैं Hering Breuer reflex arc. Clear है? ओके। बस्टिंग, फटने से बचाता है। It is initiated to prevent the over inflation of the lungs. ये क्यों शुरुआत, इसकी शुरुआत क्यों होती है? बचाने के लिए किसको? ओवर इन्फ्लेमेशन, इन्फ्लेशन, ज्यादा ना फूल जाए, ठीक है। There are stretch receptors, stretch receptors पाए जाते हैं in the walls of terminal bronchioles, ठीक है, ब्रोंक्यूल्स के आखिरी में जाकर के, एंड आर्ट्रिया, आर्ट्रिया पे भी होते हैं। When maximum air gets filled in alveoli, जब पूरी तरह से भर जाती है, दिस रिसेप्टर्स आर एक्टिवेटेड, ये एक्टिवेट हो जाएंगे। This in turn activates the Hering Breuer reflex arc, उस आर्क मतलब जो पूरा प्रोसेस है उसको एक्टिवेट कर देते हैं, and send inhibitory signal, inhibitory मतलब रोकने वाले कि रुक जाओ अब मत ज्यादा इंस्पायर मत करो ज्यादा अब, ठीक है ना, to the inspiratory centre through the vagus nerve to switch off the inspiration. Inspiration रुक जाएगा एंड एक्सपायरेशन बिगिन, एक्सपायरेशन शुरू हो जाएगी। This prevent the alveoli from over stretching और बस्टिंग, ठीक है। Similarly many receptors present all over the body which send signals to centre. मान लो गर्मी शरीर में बहुत ज्यादा हो रही है, ठीक है, हम रनिंग कर रहे हैं, पूरी बॉडी में हमारे रिसेप्टर्स लगे हुए हैं, इस तरह सिग्नल भेजते रहते हैं ब्रेन सेंटर में, वहां से फिर काम होता रहता है। ये वाला थोड़ा इंपॉर्टेंट था, मैंने इसको यहाँ डिस्कस कर दिया, ठीक है। आगे आते हैं केमिकल मैकेनिज्म, वो न्यूरल मैकेनिज्म हो गया, ये केमिकल मैकेनिज्म को डिटेल में देख लें। The chemical mechanism of respiration is operated through the chemoreceptors. Chemoreceptors क्या है? They are the receptors which give response to change in chemical constituents of blood. Blood के अंदर का कोई केमिकल चेंज होता है, दो केमिकल CO2 और H plus, ठीक है ना, तब ये क्या करेंगे, एक्टिवेट हो जाते हैं। जैसे कि hypoxia. Hypoxia is the state in which oxygen is not available in sufficient amount at the tissue level to maintain the adequate homeostasis. Oxygen की कमी हो रही है, ठीक है। Hypercapnia, hypercapnia is the increase in partial pressure of carbon dioxide, carbon dioxide बढ़ रहा है अबव 45। इंक्रीज हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन यानी कि डिक्रीज ब्लड का पीएच, पीएच बढ़ गिर रहा है। ये कुछ केमिकल में अगर चेंजेस होते हैं तो कीमोरिसेप्टर एक्टिवेट हो जाते हैं। अब कीमोरिसेप्टर दो टाइप के हैं, एक सेंट्रल और एक पेरिफेरल, ठीक है ना। तो सेंट्रल की बात कर लें तो the central chemoreceptors present in the brain are called central chemoreceptors, ठीक है। सेंटर वाले कहां मौजूद हैं? ब्रेन में मौजूद हैं, ठीक है। सिचुएशन की बात करें कहां मौजूद हैं, they are situated in the deeper part of the medulla oblongata close to the dorsal group of neurons, ठीक है। तो मेडुला ऑब्लोंगेटा तक उसे क्लोज कर सकते हो। This area is known as chemosensitive area and neurons are called the chemoreceptors. और जो न्यूरॉन्स होते हैं उनको हम लोग क्या बोलते हैं, कीमोरिसेप्टर्स बोलते हैं। देखो काम कैसे कर रहे हैं ये। Decrease ventilation, increase arterial PCO2, ventilation कम हो गया, हम लोग जो है एयर कम जा रही है, प्रेशर बढ़ गया CO2 का आर्टरिया में, ठीक है। इसकी वजह से प्लाज्मा का CO2 इंक्रीज करेगा, ब्लड का पीएच डिक्रीज करेगा। अब जब प्लाज्मा का CO2 इंक्रीज करेगा तो कीमोरिसेप्टर्स इन मेडुला ऑब्लांगेटा, वहां सिग्नल जाएगा, वो कहां भेजेगा, रेस्पिरेटरी सेंटर को सिग्नल भेजेगा, वो स्पाइनल कॉर्ड मोटर न्यूरॉन को बोलेगा कि भैया जाओ काम करो, रेस्पिरेटरी मसल्स को वो एक्टिवेट करेगा और इंक्रीज वेंटिलेशन, सांस लेने की प्रक्रिया बढ़ जाएगी। इधर से आ जाएं, ब्लड का पीएच कम हो जाएगा, chemoreceptors in aortic and carotid bodies ये एक्टिवेट होंगी, ये सेंसरी न्यूरॉन से भेजेंगी सेंटर में कि भैया पीएच गिर गया है कुछ करो, ये कहेगा अच्छा ठीक है, ये स्पाइनल कॉर्ड को भेजेगा, स्पाइनल कॉर्ड से कहां जाता है, रेस्पिरेटरी मसल्स, वो वेंटिलेशन बढ़ा देगा।
ठीक है ना। तो इस तरीके से ये मैकेनिज्म चल रहा है हमारा। तो वही यहाँ सारी बातें यहाँ लिखी हुई हैं। ये नेगेटिव फीडबैक है, अगर वेंटिलेशन बहुत ज़्यादा तो उल्टा कर देगा, रोकने के लिए भी प्रोसेस होती है, ठीक है, नेगेटिव फीडबैक। एक्शन की बात करें तो वही सेम चीज़ यहाँ पर लिखी हुई है। They are very sensitive to increase in hydrogen ion concentration. कौन? कीमोरिसेप्टर एच प्लस आयन बढ़ेगा तो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है। Hydrogen ion can not cross the blood brain barrier and blood cerebrospinal fluid. H plus ion इसको क्रॉस नहीं कर सकते हैं। ये बातें लिखी हुई हैं कैसे क्या हो रहा है। On the other hand if carbon dioxide increase in the blood as it, it is a gas, it can cross both the barrier easily and after entering the brain it combines with water to form carbonic acid. ठीक है ना। As carbonic acid is unstable it immediately dissociate into hydrogen and carbonate ion. ठीक है, तो HCO3 होता है अपने पास, ठीक है, H2CO3। अब ये होगा क्या, ये ब्रेक कर जाएगा H plus plus HCO3 में। बात समझ में आ रहा है? ठीक है, तो जो अपने पास जो अपना कार्बोनिक एसिड है वो क्या करता है, ब्रेक कर जाता है। अब ये जब ब्रेक कर जाता है तो यहां से क्या निकलते हैं, H plus, यानी कि होता क्या है, CO2 और H2O से कंबाइन बन के क्या बनता है, H2CO3। ठीक है ना। CO2 brain में जाती है, पानी के साथ मिलता है, कार्बोनिक एसिड बना देता है, कार्बोनिक एसिड तुरंत टूट जाएगा H plus में। अभी H plus जब बढ़ जाते हैं, ठीक है ना, अब उसकी कहानी आने वाली है। तो क्या रहा है, वो अनस्टेबल है, ये अनस्टेबल होता है तुरंत टूट जाएगा इसमें। The hydrogen ion now stimulate the central chemoreceptor which stimulate dorsal group of respiratory center, ठीक है, increase the rate and force of breathing. कुछ वर्ड अगर किसी को टफ लगते हैं तो बीच में स्किप कर सकता है, सिर्फ इतना ध्यान रखना, ऐसे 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 ये लिख देना है यहाँ पर, ठीक है, या इसको बना दोगे तो हमारा सेंट्रल कीमोरिसेप्टर किस तरह काम कर रहा है, आखिर वहां तक CO2 या H plus ion पहुंच रहे हैं, तब जाकर के वो सेंस कर लेता है उनको और अपना काम शुरू करवाता है। क्लियर है? पेरिफेरल की बात करें, देखो पेरिफेरल देखो एरोटिक आर्क, ये हार्ट वाला है, यहाँ पर रिसेप्टर्स मौजूद हैं, ठीक है, कैरोटिड साइनस, यहाँ रिसेप्टर्स मौजूद हैं, ठीक है ना, इनकी लोकेशन ये रही। पेरिफेरल मतलब ये सेंटर से हटकर है, हमारे ब्रेन में नहीं है, हटकर के दूर है, इसलिए इसे पेरिफेरल बोल दिया गया है। They are very sensitive to reduction in partial pressure of oxygen. ये जो है हमारे पास ऑक्सीजन का प्रेशर जब गिरता है उसके लिए सेंसिटिव होते हैं। Whenever the partial pressure of oxygen decrease, these chemoreceptors become activated, ये एक्टिवेट हो जाते हैं and send impulses to inspiratory center and stimulate them. Ultimately signal तो भेजा जाएगा हमारे जो इंस्पायरेटरी सेंटर्स हैं, ठीक है। Thereby increase the rate and force of respiration and rectify the lack of oxygen. फिर वो सिग्नल आएगा, सांस हम जल्दी जल्दी लेंगे और हमारी बॉडी का ऑक्सीजन रिकवर होता है। क्लियर है बातें? तो ये हम लोगों ने डिटेल रेगुलेशन पढ़ लिया।
और ये अपना mind nurture का ऐड आ गया, ठीक है। तो लेक्चर में उम्मीद कर रहा हूं चीजें कुछ बच्चे शायद पहली बार देख रहे होंगे या पढ़ रहे होंगे, तो थोड़ा सा रिपीट कर लेना लेक्चर को एक या दो बार। और जो डिटेल वाला है वो पांच नंबर के हिसाब से परफेक्ट है, उतना पर्याप्त है। जो ऊपर वाला भी अगर लिख के आ जाओगे पांच नंबर में, जो मैंने छोटा वाला था रेगुलेशन, तब भी वहां तुमको ढाई नंबर तक इजीली टीचर दे देगा, ठीक है। वो चार पॉइंट मेंशन हो जाएंगे मेन में, ठीक है ना। तो अकॉर्डिंगली प्रिपेयर कर लो जो बच्चे तैयार कर सकते हैं उसको, अदरवाइज बाकी बच्चे बड़ा वाला तैयार कर लें जो कर सकते हैं, नहीं कर सकते हो छोटा वाला तैयार कर लें। बात बाकी ये अपना ऐप है, मेरा नंबर है, लिंक पीडीएफ का डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, ठीक है ना। बच्चे बहुत से ऐप की हेल्प ले रहे हैं, फायदा उठा रहे हैं ऐप से, ठीक है ना। ऐप के लिए थोड़ा सा कॉस्टिंग एक देनी पड़ती है ग्यारह सौ रुपए की मात्र, जिसको दो पार्ट में भी आप लोग दे सकते हैं ना, साढ़े पाँच सौ साढ़े पाँच सौ करके, ठीक है। तो जो भी करें, चाहे ऐप का यूज करें, पीडीएफ, कहीं से भी कुछ भी कर रहे हो, ठीक है, कोई प्रॉब्लम आती है मुझे कॉल कर लें, लेकिन रिवाइज पक्का करते रहें, पढ़ते जरूर रहें, ठीक है। रिवाइज करोगे तो सारे टर्म्स धीरे धीरे माइंड में इकट्ठे होंगे और याद रह जाएंगे। ओके, तो क्या करोगे? रिवीजन, पढ़ोगे और रिवाइज करोगे। Okay, all the best.